हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपना जो इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम फॉर्म है उसका जो प्रिंट आउट है उसे किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने फ़ीस पेमेंट कर दी है पूरा फॉर्म फिल करने के बाद, तो आप आसानी से अपने फॉर्म का जो प्रिंट आउट है उसे डाउनलोड कर सकते हैं और उसे प्रिंट करके उसे आपको अपने कॉलेज में सबमिट करना होगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको लाइव दिखाते हैं कि ये फॉर्म आपको किस तरह से डाउनलोड करना होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब आपको लाइव दिखाते हैं। जब भी आपको ज़रूरत पड़ते तो आप अपने फॉर्म का प्रिंट आउट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले इस एग्जामिनेशन पोर्टल पर विजिट करना है। इसकी जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, वहाँ से भी आप इस वेबसाइट पर आसानी से विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको उसी तरह से दोबारा से लॉगिन करना है। इस फर्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अगर आपने इम्प्रूवमेंट एग्जाम फॉर्म फिल किया और उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो फर्स्ट वाले ऑप्शन पर आप इस तरह से क्लिक कर देंगे और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाता है। सिलेक्ट एग्जाम टाइप में आप इम्प्रूवमेंट एग्जाम सिलेक्ट करेंगे। इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर में आपको अपना रोल नंबर लिखना है, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। सिलेक्ट डिग्री में आप अपना कोर्स चूज़ कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ लॉगिन पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से आपका जो फॉर्म है वो फाइनली लॉगिन हो जाएगा। और आप देख लीजिए डायरेक्टली आपका जो फॉर्म है ये डाउनलोड करने के लिए आ चुका है, एग्जामिनेशन फॉर्म। आप इस पर ही क्लिक करेंगे, ये दोबारा से डाउनलोड करने के लिए बता रहा है डाउनलोड अगेन, तो आप इसे डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। ये अगर आपके फ़ोन में ये पहले से डाउनलोड नहीं होगा तो ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद इस तरह से ये ओपन होकर आपके सामने आ जाएगा। फिर आप इसका जो प्रिंट आउट है उसे निकाल कर अपने संबंधित कॉलेज में सभी डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगाकर आसानी से सबमिट कर सकते हैं। आप इस निर्देश को अच्छे से पढ़ लें, बाकी इस फॉर्म की पीडीएफ फाइल भी अपने पास संभाल कर रखें। और जैसे ही दोस्तों आपके एडमिट कार्ड आएंगे आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.